पीने वालों को पकड़ने की अपेक्षा जो सप्लायर है माननी मुकंद्री जी का ये निदेश हुआ है हम पीने वालों की पीछे दोड़े या हुआ पकड़ा ही जाएगा तो उसको छोड़ा नहीं जागा लाखों लोगों को सराब पीने के जुर्म में जेल भेजने वाले निदेश कुमार में एक और नया फर्मान जारी किया है इस फर्मान में सराब पीने वाले नहीं बल्कि सराब बेचने वाले लोगों को जेल भेजा जाएगा पुलिस अब ड्रोन से लेकर हलिकॉप्टर तक उड़ाएगी और सराब पीने वाले नहीं वालकि बेचने वाले के उपर एक्षन लगी पुलिस की प्रात्मिक्ता बदल गई है अब पुलिस जो सराब बेचने वाले हैं उनके उपर सीधे तोर पर एक्षन लगी हलाकि सराब पीने वाले पकड़े जाएंगे वो भी नहीं बचेंगे लेकिन पुलिस की प्राथमिक्ता बदल गई है वो पीने वाले से ज्यादा सराब बेचने वाले की अब तलास करेगी लाखों लोगों को जेल भेजने के बाद हाई कोट से लेकर सुप्रीम कोट में सरकार की खूब किरकिरी होई क्योंकि ये सब ही लोग सराब पीकर जेल गया थे ऐसे में नितीश कुमार एक बार फिर से यूटर लेते हुए अब नया फर्मान जारी किये है और इस बात की जनकारी मुख सचीव खुद दे रहा है नितीश कुमार ने सराबंदी में और सक्ति के लिए जो समीच्छा बैठक बुलाई थी उसमें ये फर्मान दिया गया था मानी मुख मंत्री जी ने शराबंदी से जुड़े हुए मामलों पर बहुत विस्तार से समीच्छा की है मानी मुख मंत्री जी ने निदेश दिया कि नाजाएक शराब की आपूर्ती और विक्री के खिलाफ चड़ रहे अवियान को और भी सखन बनाए जाए उसमें तेजी लाई जाए और जो शराब सप्लाई करने वाले हैं चाहे राज्ये से बाहर के हो या राज्ये के अंदर के हो या जो उसका भंडरन करते हैं या जो विक्री करते हैं उनको ही पकड़ा जाए पीने वालों को पकड़ने की अपेक्छा जो सप्लाईर हैं उनको पकड़ने पर बल है उनके किलाब कारवाई और नके बल पकड़ना बलके उनको कोट से जज़ा दिलाना ये उसमें शामिल है माननी मुकंद्री जी का ये निदेश हुआ है देखिए बात प्रात्मिक्ता की है कानून में दोनों चीजें अपराद है अगर हम एक सप्लायर को पकड़ते हैं तो उससे जुड़े हुए जो एक हजार पीने वाले हैं उनकी सप्लाई बंद हो जाती है तो सप्लाई लाइन को कट आओफ करना काट देना ये अच्छा है ना हम पीने वालों के पीछे दोड़े अब को इा हुआ पकड़ा ही जाएगा तो उसको छोड़ा नहीं जागा माफी नहीं है लेकिं प्रात्मिक्ता प्राइटी हाँ सप्लाइ राइनी बंद होगी तो लोग पीने हैं नहीं पीने वालों की संख्या में कमी आएगी इसलिए पराच मिखता हूँ उसी की बट ये हम ये संदेश नहीं दिलना चाहते हैं कि लोग पीकल के आराम से खुमें हम नहीं पगड़े हैं अच्छा कि लिए कर दिये लेकिन इस बात की कभी कर दोचना होती थी कि पुलिस या पादिभाग केब पीने वालों को पकड़ते हैं तो उसी का जवाब दिया गया कि हमारा फोकस और पराइटी उदर है लेकिन अगर नेट में कोई आगया कानून के पकड़ में कोई आगया पीने वाला तो अब राद तो बारह न अब राद है एल टी एफ को दोबारह गाड़ियां दे दी गई है उनका थावाग से अब गाड़ियां दे दी गई आप गाड़ियां चल रही है इसलिए उद्देश जो एक्ट का है वो अगर एग्जगुटिव मेंस्टेट से नहीं हो रहा है तो जो डिशन मेंस्टेट से हो रहा है बात बराबर कोट कोई भी हो प्रावधान लागू हो चुका है और उसका आसर भी है